जहिन सातियों कैसे हैं आप लोग आसा करता हूँ आप लोग घड़ पे होंगे सुरक्षित होंगे और मन लगा के त्याड़ी कर रहे होंगे तो दोस्तों एक बार पुना स्वागत है आप सभी का आपके फेवरेट यूटूब चैनल अमित्सर इंग्लिस गुरूप है और मैं तो यह चैप्टर है नैरेशन तो नैरेशन पर मैं आपको पहले ही बता दू कि नैरेशन पर मैं दो वीडियो अल्लेडी बना चुका हूँ पहला वीडियो लेकर आया था फिर उसका बाद सेकेंड वीडियो लेकर आया था यह थर्ड वीडियो है तो थर्ड वीडियो में हम लोग सेखेंगे कि रूजर्फ क्या करते हैं इस वीडियो में हम लोग यह सिखेंगे चेंज ऑफ ग्रूप में इसको क्या कर दे अधिक से अधिक बच्चों तक ताकि जो है यह जो नीड है एजुकेशन की उस सब की पुड़ा हो सके तो चलिए बीना समय का वाए हुए हम लोग डिरेक्ट आपको चेप्टर में चलते हैं तो आप इस वीडियो में क्या सिखने वाले हैं तो म दो वीडियो जरूर देखना चाहिए और तब जाकि यह पार थर्ट वीडियो देखेंगे तो आपको अधिक सदिक समझ में आएगा चुकि उन्हीं दो वीडियो में हमने सिखाया कि भाई नेरेशन को हम चेंज कैसे करते हैं इसमें तो मैं यह बताऊंगा कि चेंज कैसे कर बताते हैं ओल्स यह तो टोटल के टो टोटल में इसके पहले वाले वीडियो मेना चुका हूं तो मैं आपको फिर से री कि इसको नोट करेंगे को क्या करेंगे कॉपी में क्या करेंगे इसको दाउन इंका Amazon सब्सक्रात doenक learner चीनक Ugh तो पहले आप रूल को समझने की कोशिस कीजिए, मैं आपको समझाने की कोशिस कर रहा हूँ, लिखा है कि यदि रिपोर्टेड भव रिपोर्टेड भव आप जानते हैं ने रिपोर्टेड भव नहीं रिपोर्टेड भव यदि रिपोर्टेड भव परजंट या फ्यूचर टेंस में हो यदि रिपोर्टेड भव किस टेंस में हो reported speech के tense में निमलिखित change किये जाते हैं पहले तो आपसे मैं आगरा करूँगा कि इसका screenshot ले लिजिए या आप इसको लिख लिजिए मैं बोल देता हूँ लिखिए तो यदी reporting भव present या future tense में हो तो indirect बनाते समय क्या लिखना है? इन डाइरेक्ट बनाते समय reported speech के tense में कोई change नहीं होता आपने exercise 73 और 74 जो बनाया था उसमें क्या था? कोई change of tense था? क्यों change of tense नहीं था? change of tense इसलिए नहीं था चुकि उसका जो reporting भव था वो आ रहा था say या आ रहा था sage या कहीं कहीं will से भी आया था तो मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि ये say भव का कौन रूफ है? पाला और ये sage भव का कौन रूफ है? पाचवा और ये will sage जो है क्या है? मतलब सेल विल जब भी होता है तो वह क्या होता है? future tense होता है तो सेदी सी बात है कि आपको ये say will से clear हो गया है कि ये future tense है? कि नहीं? और जो है sage, say और sage ये b1 और b5 है, मतलब ये किस tense के वाक्य होंगे? present and definite tense के वाक्य होंगे? ये present tense के वाक्य होंगे? तो वही बात है कि reporting भव क्या आ रहा था? अभी तक जो आप अभी तक जो आपने रेशन बना रहे थे उसमें reporting भव या तो say आ रहा था, नहीं तो say जा रहा था नहीं तो say will के बाद जो है say आ रहा था, तो ये present हुआ और ये future हुआ तो reporting भव जब present और future tense में होता है, फिर से समझे मैं समझा रहा हूँ यदि reporting भव परजंट या future tense में होता है तो indirect बनाते समय reported speech के tense में कोई change नहीं होता है लेकिन reporting भव past tense में हो, past tense का मतलब क्या? वहाँ पर भव का कॉंडूफ होना चीए, भव का कॉंडूफ second form होना चीए मतलब sage, sage नहीं होना चीए, will से नहीं होना चीए, क्या होना चीए? sad होना चीए, ठीक है? यह sad जो है न भव का कॉंडूफ है? मतलब यह second form है, तब हम क्या करते हैं कि जब reporting भव sad हो, मतलब past tense में हो, तब हम क्या करते हैं कि भाई, reported speech के, reported speech, आपको बता दिये, reported speech किसको बोलते है, reported speech उसको बोलते है, वह वाक्य को बोलते है, जो inverted comma के क्या हो, अंदर हो, reported speech, उस reported speech के tense को हम क्या करते है, निमलिखित जो है, ढंग से change करते है, निमलिखित table के नुसार change करते है, तो change कैसे करते है, अब आपको table के हिसाब से समझान मैं चाहूंगा, change of tense का ये table है, आपको अगर दिक्कत खोड़ा होगा वीडियो देखने में, तो मैं आपको बता देता हूँ कि आप क्या किजिए, कि आप Oxford का grammar का book ले लिजिए, या किसी भी grammar का, लेकिन Oxford का ले जिएगा, तो ज्यादा बेहतर होगा, Oxford का grammar का book ले लिजिए, 288, जी, page number 288 होगा, page number 288 देखिएगा, Oxford के grammar के book में, page number 288, वहाँ से भी आप इसको नूट करते हैं, चल सकते हैं, कि नहीं, तो सर हम क्या करते हैं, कि यदि reporting वब present, फिर से मैं समझाता हूँ, यदि reporting वब present और future tense में हो, तो change of tense नहीं होता है, यदि reporting वब past tense में हो, past tense करेंगे, यदि reported is present and definite होगा, तो हम उसको past and definite में बदलेंगे, किसने बदलेंगे, past and definite में, यदि reported is present continuous होगा, तो हम उसको किसने बदलेंगे, past continuous tense में, ठीक है, past continuous tense में, अगर reported speech present perfect होगा, तो हम उसको बदलेंगे past perfect tense में, यदि reported is present perfect continuous होगा, तो हम उसको बदलेंगे past perfect tense में, मतलब इस टेबल को समझना काफी easy है, देखिए आप screenshot भी ले सकते, इस टेबल को समझना कैसे काफी easy है, कि जितना भी present का होगा, चाहे indefinite हो, चाहे continuous हो, चाहे perfect हो, चाहे perfect continuous हो, उट total का total जो है क्या बदल जाएगा, past में बदल जाएगा, मतलब अगर present and different होगा, तो past and different में बदलेगा, अगर present continuous होगा, तो past continuous में बदलेगा, अगर present perfect होगा, तो past perfect में बदलेगा, और अगर present perfect continuous होगा, तो किस में बदलेगा, past perfect continuous में बदलेगा, तो ये आपको याद करना पड़ेगा, ये rules है, कि भाई present के जितने भी चीज़े हैं, पाश्ट में बदल जाएगा हाला कि मैं बता दूंगा कि बदल क्यू रहा है बदल इसलिए रहा है कि उसकी सैड है तो सैड अगर reporting भव है तो बात यहाँ पर आपसमझ सकते हो कि उसने कहा तो कहा कब पाश्ट में तो पास्ट की बात पास्ट में चाहिए ने सर तो इसे लिए परजन के जितने वी होते हैं रिपोटेटि स्विपेंश में तो टोटल का टोटल किसमें बदल जाता है पास्ट में बदल जाता है तो सर अब तुम समझ लोगए उस अधृत C हो continuous हो perfect हो perfect continuous हो यह total का total बदल जाता है past में नहीं मतलब कर्मानुसार बदलता है ठीक है अब चलिए हम लोग चलते second table पर second table को देखिए second table क्या है कि past indefinite अगर past indefinite होगा तो फिर हम कहां बदलेंगे तो अगर past indefinite होगा तो हम उसको बदलेंगे कौंची में past perfect में अगर past continuous होगा तो उसको हम बदलेंगे past perfect continuous में और past perfect और past perfect continuous जो होता है यह no change होता है क्या होता है यह change नहीं होता है तो इसके लिए अगर आप चाहें तो मैं आपको एक trick बतायता हूँ tricks आप इसको याद कर सकते हैं एक trick है 13 24 का क्या है trick 13 की नहीं 24 बच्चा बोलेगे यह 13 24 का rule क्या है तो यह 13 24 का rule जो है आप इसको आप ऐसे समझ सकते हो यह first जो है न फोस्ट यह past indefinite है यह बदलेगा past के तीसरे में तो past का तीसरा क्या होता है past perfect होता है तो पास्ट इंडिफिनिट बदलेगा पास्ट पॉफिक्ट में, तो यह पहला बदल जाएगा तिसरा में, मतला पास्ट पॉफिक्ट में बदलेगा, अच्छा, यह जो दूसरा है न, यह पास्ट कंटिनिवस है, यह दूसरा मतले यह सेकेंड जो है न, वह पास्ट क्या है, तो Past Continuous बदल लगा चौथा में, चौथा क्या होता है Past Perfect Continuous, तो वही चीज दो है यहां पर, पहला बदलेगा तिसरा में, मतला Past and Different बदलेगा Past Perfect में, यह ने चुकě तिसरा Past Perfect होता है, दूसरा बदलेगा चौथा में, दूसरा होता है Past Conñuous, वो बदलेगा past perfect continuous में और जो ये तीसरा और चौथा होता है मतलब past perfect और past perfect continuous ये तीसरा और चौथा जो होता है यही होता है no change मतलब कोई दिकत किसी बच्चा है बच्ची को असानी से सबको समझ में आ गया कोई दिकत इसमें नहीं होना चीए बाड़ी बाड़ी से हम सब चीज को प्रूब करेंगे बस कुछ और एक्जांपल हम लोग डिल कर लेते हैं इसको समझ लेते हैं कुछ और एक्जांपल नहीं अभी इसको हम लोग क्या करते हैं कि पूरा समझ लेते हैं उसके बाड़ हम लोग इस एक्जांपल को डिसकस करेंगे देखिए और भी जो है change of tense में क्या होता है अगर सैल होगा न सर सैल अगर यह सैल होगा तो सरु बदलेगा सुड में और अगर विल हो होगा वह बदलेगा वाजवेयर में और है वैज जो है वह बदलेगा हैड में सर वाजवेयर बदलेगा हैड में और सर हैड टू प्लस भीवन बदलेगा हैड है टू प्लस भीवन में और कूड सूड माइट उड यह जिनरली नो चैंज मतला यह बदलता नहीं है तो आपको पाज बेल को बदलना है कौँची में, हैडविन में, और आपको जो है, कैन को कुड में, मेको मैट में, सैल को सुड में, विलको बेल में, ये मॉडल में भी हमने आपको पढ़ा दिया था बहुत अच्छे ढंग से, कि भाई ये बदलता कैसे है, तो ये आपको बस याद करना है, कि ये बदलता कैसे है, ठीक है, बदल क्यों जाता है, ये आपको याद कर लेना है, और फिर उसके बाद जो है, अगर आप बात करेंगे, तो मैं चलो, आपको क्या करता हूँ, कि मैं सिधे, आपको इसका एक्जामपल का जो है, एक्जामपल में बतायता हूँ, तो आप example कि अगर आप बात करते हैं तो चलिए आप लोग समझने की कोशिस किजिए मैं example आपको मतलब बोट पर बतायता हूँ आप अच्छे से समझ लोगे देख लो कि example में है कि he said to me I am your friend तो सिधी सी बात है भाई मेरे कि आप इसको क्या करो कि बनाओ तो आप इसको अगर बनाओगे friend का spelling गलत हो गया कोई किसी को पता चल ला है भाई friend का spelling गलत हो गया ये किसी को पता चल ला है कोई claim कर सकता है friend ठीक है तो अब चलिए अब यहाँ पे समझे sad reporting verb यहीं है reporting verb कौन है sad तो यह present भाई की past में है पास्ट में है तो पहली बात की अगर side रहेगा तो told में बदलेंगे चुकि इसके बाद 2 प्लस क्या है object है तो he told me inverted comma that और I first person किसके अनुसार subject के अनुसार he और each MR को कौन्चे बदल ना था बता वाज वेर तो he वाज और your second person किसके अनुसार object के अनुसार तो योड का जो case है वह possessive objective case है तो sir हम उसको बदलेंगे कौन्ची में माई में बदलेंगे चुकि मी का जो possessive objective case होता है वह क्या होता है माई होता है तो my friend कोई दिक्कत किसी बच्चा बच्ची को देखिए कितना easy है अगर आपको देखिए अगर आपको ये पता चलने में दिक्कत होड़ा है कि भाई side को told में क्यों बदले तो ये तो आपको इसके लिए आपको video 2 देखना पड़ेगा part 2 देखना पड़ेगा ने रेसन का चुकि उसमें मैंने बताया था कि यदि reporting में के बाद अगर object आता है कि नहीं तो फिर हम क्या करते हैं कि भाई say को tell में sage को tells में और side को told में बदलते हैं inverted comma के बदले dad क्यों आया तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा इसके पहले वाले वीडियो देखना पड़ेगा और I चोकी first person है उस subject के अनुसर बदला है तो इसका भी नियम जो है मैंने इसके पहले वाले वीडियो में बता दिया था तो वो देख लेना पड़ेगा फिर चलो एक दो एक दो एक जमपल और बतायते हैं जैसे मान लिया जाया कि अगर बोलते हैं C said to me I can do it do it नहीं I can change कर देते हैं I can help you तो सिदी सी बात है कि said है reporting वा past में ठीक है to plus object है to said को क्या पतलेंगे told में to see told me inverted comma that I first person subject के अनुसर क्या see and can को किसे बदलना है could में could में किव बदलना है क्यूंकि भाई audit reporting वा कुंची में है past में reporting रिपोर्टिंग में है past में अगी बात समझ में when possible क्यूंकि reporting वाँ स्वाश्ट में to see could help are you second person object के अनुसर क्या होगा me कोई दिक्कत किसी बच्चा है बच्ची को अगर दिक्कत है तो चलो भाई कुछ और हम तुमको क्या करते है मतलब समझाते है कुछ और एक्जम्पल देते है कुछ और एक्जम्पल चलिए एक दो एक्जम्पल और देते है मल लिया जाया राम सेड to sita I help you Ram ने sita से कहा I help you, मैं तुम्हारी मदद करता हूँ तो sad के बाद two plus object है है की नहीं sad के बाद two plus object है की नहीं अगर है तो told में बदलेंगे न तो चलो बदलते हैं राम, टोल्ड, सीता, inverted को माई को बदले, dead, अब I first person किसके अनुसार, subject के अनुसार, तो राम लड़का है, तो लड़का के लिए कौन पोड़ाउन यूज होता है, he, तो he, अब help चुकि present indefinite है, कैसे पता चला, चुकि भर्प का पहला रूपी इस्तमाल हुआ है, तो B1 और B5 का पता हो कहां होता है, present indefinite में, ये तो आपको tense में पता करना पड़ेगा, tense पड़ना पड़ेगा इसके लिए, तो ये present indefinite है, तो present indefinite को कहां बदलते हैं, बताओ, past indefinite में, object के अनुसार, तो चुकि C ता लड़की है, तो लड़की के लिए pronoun क्या होगा, C, अब चुकि U यहाँ पर objective case में है, तो C का objective case क्या होगा, हर, तो इसलिए से यहाँ पर हर आएगा, कोई दिक्कत किसी बच्चा है बच्ची को, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, अगर दिक्कत नहीं है, तो चलिए, इस rule का exception भी है, इस rule का exception है, क्या exception है, exception आपको पता होना चाहिए, कि exception उसे कहते हैं, जो rule पर काम नहीं करता है, अब rule क्या है, rule यही है, कि भाई यदी reporting भब, पर्जेंट और future में हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है, change of tense नहीं होगा, लेकिन reporting भब अगर past में हो, तो change of tense होगा, change of tense क्या होगा, मैंने बता दिया आपको, कि present indefinite, past indefinite में, present continuous, past continuous में, present perfect, past perfect में, present perfect continuous, past perfect continuous में, और present, जो है, यह perfect continuous, past perfect continuous में, और past का जितना है, जैसे past indefinite past perfect में, past continuous, past perfect continuous में, और जो past perfect है, और past perfect continuous है, यह no change होता है, फिर can को could में, make or might में, sign को, should में, will को, would में, इजामार, watch where में, have as head में, और फिर watch where, head bin में, और head 2+, जो है, B1, head head 2+, B1 में change करेंगे, और जो could है, should है, might है, यह generally no change, यह बदलता उदलता नहीं है, अब इसमें, अगर कोई बचाम से यह पूछे, कि sir, EJMR को watch where में, बदल देते हैं, क्यों, तो इसके लिए मैं एक दम, जो है, short video बना दूँगा, और चुकी watch where को, head bin में बदलते हैं, क्यों, अगर कोई हम से यह पूछे, तो इसके लिए, एक दम, short video बना देंगे, मतलब, prove कर देंगे, कि क्यों, मतलब, बदलते हैं, यह total का total, prove भी कर देंगे, तो चलिए, हम लोग, मतलब, आपको यह बता दे, कि भाई, अब हम पढ़ने वाले exception, exception क्या, कि यदि reporting भभ हो, past tense में, लेकिन फिर भी, change of tense नहीं होगा, कव नहीं होगा, तो उसके लिए, आप अडाम से एक note लिख लिजिए, आप note लिख लो, या आप क्या कर लो, कि आप मतलब, एक exception कर के लिख लो, exception यह है, कि यदि, सबजी आप, यदि reporting भभ, past tense में हो, ठीक है, past tense में हो, तथा reported speech, क्या, reported speech, universal truth हो, अब universal truth मतलब क्या होता है, अब universal truth को समझाने के लिए, आपको tense, आपको याद होगा, मैंने tense में पढ़ाया था, universal truth क्या होता है, universal truth का मतलब कि, वो चीजे जो पहले भी होती थी, आज भी होती है, और भविस में भी होगी, लेकिन उसमें कोई परिवर्तन नहीं हुआ, जैसे सूरज पूरब में उगता है, पहले भी हुगता था, और भविस में भी पूरब में होगेगा, परिथवी सूरज के चारों तरफ चक्कर काटती है, आज भी काटती है, कल भी काटेगी, और जो है, मतलब पहले भी काटती थी, और दो और दो चार होते थे, होते है, और होंगे, यह क्या है, यूनिवर्सल तूरूथ है, भाग बाहदूरों का सांथ देता था, आज भी देता है, भविसमें भी जो है बाहदूर को ही भाग बाहदूर सांथ देगा, यूनिवर्सल तूरूथ का मतलब अगर हम बता है कि इमंदाड़ी सबसे अच्छी निती होती है, होगी, मतलब यह universal truth है, समझ में आया, universal truth किसे कहते हैं, भाई, कि universal truth हम अगर और भी example की बात अगर करते हैं, तो अगर हम बोले कि भाई, चांद रात में चमकता है, पहले भी रात में चमकता था, आज भी रात में चमकता है, और भाविसमें भी रात में चमकता है, तो सिधी सी बात है कि universal truth समझ में आ गया किसी को कोई दिक्कत नहीं रित्वी गोल है या गोल थी या गोल ही रहेगी यह चोकोर थोड़ी हो जाएगी तो universal truth तो फिर से समझो यदि reporting भब past tense में हो तथा reported speech universal truth हो तो indirect बनाते समय हम reported speech के tense और person में कोई change नहीं करते हैं या reported speech के person में टेंस और person में कोई change नहीं होता है तो आप समझेलिशे कि यजी सी बात है चीज मैंने extra लिखा दिया लेकिंज это के तवर पर यह बात कि सी बूल को बता दिया है की change of person भी नहीं होता है for example कि अगर हम बात करते हैं तो आप example देख सकते हैं यहाँ पे screen पे he said the earth is round उसने कहा कि प्रिथिवी गोल है तो चलो reporting बब यहाँ पे sad क्या है past tense में है sad भी टू है ना तो past tense में है तो past tense में है तो अब यहाँ पे sad को sad ही रहने देंगे अब अच्छा बोलेगा told में क्यों नहीं बदले भाई कैसे बदल दे sad के बाद two plus object नहीं है अगर two plus object हो था तब told में बदलते तो sad को sad ही रहने देंगे inverted comma के बदले में क्या dad का प्रोग कड़ेंगे अब क्या है कि the earth is round यह reported speech है inverted comma के अंदर वाले वाकी को reported speech inverted comma के बाहर वाले वाकी को reporting speech ही सब आप लोग को पता है सब पढ़ा चुके है पहले ही वीडियो में पढ़ा चुके है यह टोटल का टोटल तो the earth is round प्रिथवी गोल है यह तो universal truth है ने सर प्रिथवी आज गोल थोड़ी है पहले भी गोल थी आज भी गोल है और वाविस में भी क्या होगी गोल ही रहेगी तो सर यह universal truth है इसके change of tense इसमें हम change of tense नहीं कर सकते हैं क्यों नहीं कर सकते हैं इसकी बात अगर आप करते हैं तो चलिए अगर हम गलती से वाज कर दिये कि नहीं और जो है अगर हम इसका हिंदी निकाल के देखे तो क्या निकलता है उसने कहा कि प्रिथवी गोल थी और आज चोकोड हो गई है तो यह गलत हुआ कि नहीं हुआ तो इसलिए हम change of tense नहीं करते हैं चुकि change of tense करेंगे तो जो universal truth वाली गर बढ़ हो जाएगा तो I hope कि यह बात आपको समझ में आ गया कि change of tense क्यों नहीं करते हैं कोई दिक्कत किसी बच्चा है बच्ची को दिक्कत है भाई नहीं है तो चलो यह और भी example अगर आप बोलते हैं तो कुछ और example भी अगर हम देते हैं अब देख लिजिए कि अगर मा राइजेज इन दा इस्ट शिक्षक ने कहा सूरज पूरब में उगता है तो सिदी सी बात है कि यह सूरज पूरब में उगता था उगता है उगेगा कौन सा है युनिवर्सल दूरू था है कि नहीं है तो इसके change में हम trends में कोई changing नहीं कर सकते हैं तो sir the teacher said अब sad है यहाँ पर देख लो कि reporting बाब के बाद कोई object नहीं है तो हम told रहा हम बदल सकते हैं क्या नहीं बदल सकते हैं sad का sad ही रहेगा तो the teacher said नहीं inverted comment बदले that और यह the sun rises in the east मतलब यही रहेगा आप इसमें change of tense नहीं कर सकते हैं चोकि change of tense अगर करेंगे तो rises के जगह पे जो है इसका भीटू यूज करेंगे रोज यूज करेंगे तो यहां पर रोज होगा ही होगा चुकि रोज भरब का कौन रूप है दूसरा रूप है तो सरम नहीं कर सकते हैं चुकि यह करेंगे तो sentence क्या हो जाएगा गलत हो जाएगा क्यों चुकि हिंदी निकल के आएगा कि सूरजपुडव में उगता था और आज दच्छिन में उ होगता है तो यह sentence गलत हो जाएगा तो आपने यह समझ लिया कि भाई हम चेंज ऑफ टेंस करते हैं कब जब रिपोर्टिंग वह पास्टेंस होगा तब लेकिन भाई रिपोर्टेट इस पीच अगर यूनिवर्सल तुरूथ हो तो हम चेंज ऑप टेंस नहीं करते हैं यह ब हो चार आप्सन दो उसमें से एक सही और बागे तीन आप्सन क्या होंगे गलत होंगे तो तीन गलत आप संसको पाचानते उत उब और क्या कर लो कि थोड़ा से आप चैनल को like कर दो हाँ जलदी से like कर दो और share भी कर दो चलो test के लिए ready हो जाए हैं हाँ test के लिए आप लोग हो जाए ready तो चलिए आपके σ्क्रिनपे जैसा कि आप देख sकते है आप देख पा रहे हैं कि हम लोग जो है practice it on a new pattern exam में जो pattern है कि नहीं वह मतलब उसी pattern पे हम लोग जो है practice it करेंगे तो चलिए सबसे पहली बात कि आपको question दिखना चीए पूरा का पूरा तो question दिखे इसके लिए हमको थोरा सा करना पड़ेगा इसको sort तो चलिए question जो है एक number question आपके screen पर ये रहा जल्दी से जवाब दिजिए थोरा सा आप कोसिस किजिए जवाब देने का मैं आपको trick भी बताते चलता हूं कि कैसे हम लोग इसको क्या कर सकते है कि जब आप दे सकते हैं चलिए question number first क्या कहता है question number first कहता है he said to me उसने मुझसे कहा I am your neighbor मैं आपका क्या हूं परोसी हूं मैं आपका परोसी हूं तो पहली बात की sad जो है न टू यह reporting भब है ठीक है यह past में है तो यह जो एज माड़ है यह वाजवेर में बदलना चीए बदलना चीए कि नहीं बदलना चीए तो उस ही साफ से यह जो एज है यह वाला sentence आप गलत कर दो क्यों गलत कर दो चुकि भाई अगर I first person subject के नुसर ही होता तो ही के बाद एज आमर को भी तो बदलना था न एम कुवाज में तो सर यह एज यहाँ पे है तो यह वाला option गलत हो गया चलिए अब हम चलते है कि अब चलिए sad to को हम told में बदलते है तो told के बाद आप इसके पहले भी टेस्ट दिये थे तो टू नहीं आता है तो यह वाला भी option गलत कर दो क्या अब हम c number की बात करते है क्या तो c number की अगर हम बात करते हैं c number की बात अगर हम करते हैं तो he told me ठीक है, said to control में बदला, बिल्कुल सही, inverted comma debt, I first person subject के अनुसर ही, और इजामाड को वाज, ठीक है, your second person किसके अनुसर, object के अनुसर, my, ये भी सही, और neighbor, ये बिल्कुल सही है, लेकिन हम थोड़ा सा क्या करते हैं, कि C वाला, D वाला option को देख लेते हैं, he said to me, याडे भाई, य चेंजे नहीं किया है, तो ये तो ऐसे ही गलत है, तो इसका जो right answer होगा, वा क्या होगा, बताओ, इसका right answer होगा, बताओ, जल्दी सही, इसका right answer होगा, C, समझ मेरा ने भाई, चलिए हम लोग चलते है, next, next question के तरफ चलते है, question number 2 के तरफ, आप जो है, एक बार थोड़ा सा कोई दिकत नहीं है, चलिए, क्या है, question, माफ कीजिएगा, आपका question यहाँ पे है, जी, तो बताओ, इसका क्या होगा, जल्दी से, क्या होगा, he said to her, I help you because you are a good girl, उसने उससे कहा, क्या कहा, मैं तुम्हारी मदद करता हूँ, क्योंकि तुम्हें एक अच्छी लड़की हो, तो सिधी सी बात है, कि आप देख लिजे कि सायड यहाँ पे reporting बब है, है न, present है, past है की future है, तो सर यह है present, sorry past, तो जब past है, तो निची तरुप से change of tense होगा, help यहाँ पे भीवन है, present in different, यह past in different में जाएगा, या art जो है, वा वाजवेर में बदलेगा न, ईजा मर, तो उससे साब से देख लिजे कि यहाँ पे ईज है, तो यह वाला option क्या हो गया, गलत हो गया, अगर आप देखेंगे कि side to के बाद अगर object होता है, तो ह अगर c को देखेंगे, तो c के पहले आप d को देख लिजिए, told जो है न, यहाँ पे told के बाद two आ गया, तो sir told के बाद कभी भी जब object आता है, तो two का प्रोग नहीं होता है, तो यह वाला option भी क्या हो गया, गलत हो गया, तो अब हम c वाले पे देखेंगे, हलाकि c वाला तो टोल्ड में बदला है, बदला है, इनवर्टे को में के बदले, डाइट आया है कि नहीं है, बिल्कुल आया है, अब जो, I help you present in different में, यह past in different में आया है, बदला है कि बदला है, तो बदला है, helped verb का दूसरा रूप, अब जो है, चुकि, you are a good girl, यह क्या है, बदला इजा मार को वाजबेर में बदला है कि नहीं बदला है, you second person object के अनुसरा ठीक है, हड के अनुसरा C, और E जा मार को वाजबेर में, बिल्कुल यह सही है, यह सही जवाब है, चलिए हम लोग कोश्चन नमर चलते हैं, थिरी के तरफ, कोश्चन नमर थिरी, आपके स्कीन पर यह रहा, जल्दी जल्दी जवाब दिजै, सारे बच्चे, जल्दी जल्दी सारे बच्चे जवाब दिजी, कोश्चन नमर थिरी का क्या होगा, ध्यान दिजे, कोश्चन नमर थिरी, लाइट कट गया यहां पर, लेकिर फिर भी digital board चलता रहेगा, हम काले दीख रहे हूँगे तो है कलर में क्या रखा है चलो फिर से राम सैट टुगीता राम ने गीता से कहा क्या कहा आम नौट गूइंग टु हेल्प यू मैं तुम्हारी मदद करने नहीं जा रहा हूं तो सिदी सी वात है कि वहाई सैट टू रिपोर्टिंग पास्टेंस में तो इसको टोल बदलना चाहि तो टोलके साथ हमें षाद हमें जौन देना मैं ठ्रीक बता रहा जा हूं कि तोल्ड के साथ हमें सा जो है मतलब टू कभी नहीं लगता और यहां पर तू आगया इसलिए वाला और ऑप्सन गलत हो गया और गीता का जो जी हो है वह अप चुकी प्रॉपर नाउन है तो वह capital होना चीए तो यहाँ पे गीता का जी capital नहीं है तो इसलिए यह वाला वी option गलत हो गया तो हम पहले ही A और जो है C और D को गलत कर चुके हैं B वाला option बिल्कुल सही होगा मिला के देख लेते हैं सेट्टू को टोलने बदला है राम टोल्ड गीता बिल्कुल सही बात इनवर्टिट को माड़ाइट आई फर्स्ट पर्सन राम चुकी लड़का इसके लिए परणाउन क्या होना चीए होना चीए तो सर उस हिसाब से जो है मतलब ही ठीक है अब एम इजामार को वाजवियर में बिल्कुल यह वाज़राइट गीता लड़की है तो लड़की के लिए परणाउन क्या होना चीए C और चुकी U यहाँ पर objective case में है तो C का objective case क्या होता है हर तो इसलिए सर यहाँ पर हर बिल्कुल सही जवाब चलिए हम लोग question number क्या चलते है question number four के तरफ चलते है question number four जल्दी जल्दी जवाब दीजे सब लोग question number four क्या है आप देखिए question number four है they said to me उन लोगों ने मुझसे कहा we have done everything for you हम लोग पड़ते एक चीज आपके लिए क्या है कड़ चुके है तो सेधी सी बात है आप यहाँ पर समझ लिजिए कि sad to फिर reporting भब क्या है आप पर past में है आप ऐसे पकड़िएगा head को में बदलेंगे और side to को कौँची बदलेंगे told में तो basic चीज आपको यह दिखना है कि अगर told नहीं है तो गलत है और अगर head नहीं है तो गलत है तो यहाँ पर told तो है लेकिन head नहीं है तो यह वाला option क्या है गलत है अच्छा यहाँ पर told है और यहाँ पर head है तो यह A और C गलत हो गया B और D में doubt है तो चलो मिला लेते है दे टोल्ड मी होना चीज तो दे टोल्ड मी बिल्कुल सही बात यहाँ पर भी दे टोल्ड मी एंव यहाँ समझ में लाइट काट गया है कोई दिखत नहीं लाइटक कर गया है मतलब कोई issue नहीं हम लोग चलते हैं आगे question number five के तरफ चलते हैं चलिए question number five आपके screen पीए रहा है जल्दी जल्दी जबाब दीजी जल्दी जल्दी you said to her तुमने उससे कहा I have not beaten your brother मैंने तुम्हारे भाई को नहीं पीटा है तो सिधी सी बात है कि said to को told में बदलना है यह चीज ध्यान देना है trick के साथ समझो और have को कोंची बदलना है head में तो जहां पर यह दोनों चीज नहीं है वहां पर गलती है ठीक है तो यहां पर told तो है head भी है देखते हैं यह सही है कि गलत यह तो बिल्कुल गलत हो गया चुकि told के बाद two नहीं लगता है अच्छा यह have told है लेकिन यहां पर head नहीं है तो यह वाला option भी गलत यहां said to है told ही नहीं तो यह वाला option भी क्या गलत तो लगता है कि a number वाला option ही सही है कैसे तो said to told में ठीक है you told है inverted को my dad ठीक है I first person subject के अनुसार you ठीक है have a head में यह भी ठीक है not beaten your second person किसके अनुसार object के अनुसार तो your object के अनुसार ठीक है her brother बिल्कुल सही जबाब यह a number वाला option क्या है बिल्कुल सही है चलिए हम question number चलते हैं कहां six के तरफ अब six वाला जो है option को देखिए आप लोग थोरा सा सीखने को भी मिलेगा इस option से सीखने को क्या मिलेगा कि भाई बाप बढ़ा न भाहिया सबसे बढ़ा हां सबसे बढ़ा क्या रुपईया यह तो सबको पता है तो देखिए क्या है कि she said to me वह मुझसे बोली का बोली I don't like you मैं आपको पसंद नहीं करती क्यों काले है इसलिए जी नहीं because you are not rich क्योंकि आप पैसे वाले नहीं है तो आप देख लिजिए लाइट भी कटी ह हम तो और काले दिखने लगे तो she said to me वह मुझसे बोली I don't like you मैं आपको पसंद नहीं करती because you are not rich क्योंकि आप पैसे वाले नहीं है तो सिधी सी बात है भाई मेरे कि इसमें sad to है तो fit old में बदलेगा ना बदलेगा अब देखो basic चीज क्या देखना है और चुकि यहाँ पे आ रहा है तो इसको वाजवेर में बदलना था ना वाजवेर में यह basic चीज है और चुकि यहाँ पे don't है तो यह past में बदलेगे तो did not होना था ना तो यह basic चीज यह तीन चीज आपको देखना पड़ेगा तो आप देखिए कि भाई told ठीक है लेकिन यह does not है इसको बदलना चीज था did not में तो यह वाला option भी क्या हो गया गलत हो गया told ठीक है did not भी ठीक है और चुकि वाज भी ठीक है यह तीनों चीज हो सकता है यह option सही हो लेकिन हम यहाँ पर देखते हैं सर यहाँ पर M है यह M नहीं होना चीज है चुकि इजामर को वाजबेर में बदलना था यह option भी गलत हो गया और यहाँ पर डजनोट ही यह option भी गलत हो गया बिल्कुल सर हम जहां थे वही सही है बी सही जवाब है कैसे she told me inverted comma dad I first person's object के नुसर C don't present in if you do past नुम बदलेंगे त did not like me ठीक है because you second person object के नुसर आई आई ठीक है इजामर को वाजबेर में बिल्कुल सही जवाब हिंदी समझ लजीए she told me that she didn't like me because I was not rich चलिया हम लोग चलते हैं आगे के तरफ question number seven के तरफ question number seven क्या कहाता है question number seven आपके skin पर यह है इसने कहा कि पृतिवी सूरज के चारो तरफ क्या करती है गुमती है उसने कहा कि पृतिवी सूरज के चारो तरफ गुमती है तो सबसे mean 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 object गया तो नहीं बात की यहाँն को देखते हैं। यहां भी told me told.me told ART मी नहीं है तो मी नहीं है तो यह है जाई है जाई होगा अब यह जाई हो गया आप दिawa ब दोनों होगा यह कैसे तो डी वी ऑप्शन खतम हो गया अब हम बात करते हैं इसकी तो सर यहां जो दो अर्थ मुप्स राउंड दसन है यह उनिवर्सल तुरूथ है ना तो चेंज अप टेंस होगा क्या उनिवर्सल तूरूथ में नहीं होगा ना तो नहीं होगा तो यह वाला नमबर चलते हैं एट के तरफ दस कोश्चन कडाएंगे मात्र दस कोश्चन आप सब लोग जो है थोड़ा सा दिल थाम के बैठिए अब ज्यादा दिर नहीं लगेगा अब जो है खतम ही हुआ चलिए कोश्चन नमबर और एट तीचर साइड लेवर नेवर नेवर गोजिन सिक्षक ने कहा मेहनत कवी वेकार नहीं जाती सिक्षक ने तो यह यूणी वर्शल तरूथ है ना उसमें तो कुछ nggak करदे मधर दे ना है आट का और बाकी उतार देना है तो चोश्चे टोब्य नहीं है तो तो होगा नहीं ये वी बैटट लेवर नेवर गोजिन वह सब जवाब है और यह वाला option गलत हो जाएगा इसलिए चुकि यहां पर वेंट कर दिया गया है इसमें change of tense नहीं होता है कब जब reporting भाव reported speech universal truth होता है तब चलिए question number चलते है 9 के तरफ मज़ा आड़ा है आप लोग को मज़ा अगर आड़ा है तो जल्दी जल्दी जवाब दीजिए समझे जल्दी जल्दी जवाब दीजिए चलिए यह question number 9 क्या करता है I sad मैंने कहा iron is more useful than gold यह जो लोहा होता है वह सोना से ज्यादा क् उप्योगी होता है तो मैंने कहा कि भाई लोहा सोना से ज्यादा उप्योगी होता है तो सेदी सी बात है भाई मेरे आप इसको समझेए कि मैंने कहा कि लोहा सोना से ज्यादा उप्योगी होता है तो यह भी क्या है universal truth है यह भी universal truth है तो इसमें भी कुछ नहीं करना है inverted कौमा क बदले क्या यूज करना है डाट यूज करना है और यूनिवर्सल तुरूत को मतलब रिपोर्टेटी स्पिच को उतार देना है तो सैट को तो टोलने में बदल नहीं था क्योंकि इसके बाद आपजेक्ट नहीं है तो सर यह वाला ऑप्शन गलत हो गया अब यह ठीक है यह वा कब बोर्ड ओफ हो जाए यह कोई नहीं जानता है तो चलिए हम लोग चलते हैं कोश्चन नमबर टेन ही सैट उसने कहा वी आर मोटल हम लोग मुरंसील है तो बहुत सारे बच्चे क्या करेंगे यहां पर बहुत सारे बच्चे क्या करेंगे कि सैट के बाद कोई कि रिपोर्ट साइट के बाद कोई अब्जेक्ट नहीं तो ही साइट इनवर्टेट को मां के बतले डैट अब फिर्स्ट पर्सन सब्जिक के अनुसर तो आपको मैंने बता दिया कि भाई चेंज ऑप पर्सन भी नहीं होता है कब जब युनिवर्सल तुरूथ होता है तब आप समझ लो कि चेंज ऑफ टेंस हम नहीं करेंगे लेकिन चेंज ऑप पर्सन भी नहीं होगा चेंज ऑप पर्सन भी नहीं होगा तो उसे साफ से सर वी ठीक है चेंज ऑप पर्सन नहीं हुआ है लेकिन सर वी के अनुसर वाज कैसे होगा तो यह वाला उप्सन भी क्या है मत क्या हुआ सही जबाब हुआ तो चलिए आप आज का क्लास यह पर हम लोग खतम करते हैं फिर मिलते हैं कल सेम टाइम छे बजे नए वीडियो के साथ तब तक आप अपना ख्याल लखिए घर पे रहिए सुरक्षित रहिए और अधिक से अधिक जो है मतलब मेहनत कीजिए और थोड़ा सा मेरे साथ प्रॉब्लम है कि मैं आपका टाया ट्यूशन भी बना रहा हूं तो नया ट्यूशन बन वा रहा हूं उसमें बहुत सारा काम मुझे खुद चुकी मैं ओनर हूँ तो मुझे देखना पड़ता है तो अगर वीडियो एगर ह मैं थोड़ा सा लेट वएगर होता है तो माफ करना मैं टेलिग्राम पर सारा नोटिफिकेशन डालता रहोंगा जितने भी नए बच्चे हैं आप मेरे टेलिग्राम से जूड़ जाए कि नहीं टेलिग्राम के लिए जो आपको कुछ नहीं करना है टेलिग्राम पर जाके सर् अमीत सर इंग्लिस गुरू और जैसे आप अमीत सर इंग्लिस गुरू सर्च माड़ेंगे मेरे टेलिग्राम चैनल आपके इस्क्रिन पर आजाएगा और आप उसको जोईन कर लिजेगा ठीक है तो चलिए तब तक के लिए आपसे मैं लेता हूं विदा आप अपना ध्यान लखिए लाइट पी कट गई है थेंक यू